डायमंड बॉक्सिंग अकादमी जालंधर छावनी के खिलाड़ियों ने रांची, झारखंड में करवाए गए स्कूल नेशनल चैंपियनशिप में एक गोल्ड तथा एक सिल्वर मेडल जीतकर पंजाब का नाम रोशन किया है। विजेता खिलाड़ियों में शिमोन ने गोल्ड तथा रुबैन ने सिल्वर मेडल जीतकर अपने मां-बाप तथा अकादमी का नाम रोशन किया। तो वहीं अकादमी के कोच तरुण गोयल ने बताया कि इन दोनों खिलाड़ियों की जीत के अलावा बठिंडा में हुई खेडा वतन पंजाब दियां में अकादमी की खिलाड़ी दानिका सहोता ने गोल्ड तथा जीरा में हुई स्कूल स्टेट प्रतियोगिता में अर्शिया सचदेवा ने सिल्वर मेडल प्राप्त किया है। चारों खिलाड़ियों का जालंधर पहुंचने पर स्वागत किया गया और अकादमी ग्राउंड में बाकी खिलाड़ियों तथा उनके अभिभावकों द्वारा कार्यक्रम कर विजेता खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया। इस दौरान कोच तरुण गोयल, संजय कुमार, रिंकू जैन, भारत सहोता, संदीप शर्मा तथा गौतम सचदेवा द्वारा बच्चों का सम्मान भी किया गया। जालंधर छावनी से हलचल के लिए कैमरामैन जतिन राजपूत की रिपोर्ट।
दिवाली के धमाकों के बीच में आज हमारी डायमंड बॉक्सिंग एकेडमी, जो कि पिछले दो सालों से कार्यरत है, उसके अपनी जीत के परचम में जीत के परचम में इन्होंने आज नए माइलस्टोन सेट किए हैं, जिसका वेरवा आपको एकेडमी के कोच तरुण गोयल जी देंगे।
नमस्कार जी, जय हिंद। आज बहुत खुशी का दिन है कि डायमंड बॉक्सिंग एकेडमी के दो बच्चों ने नेशनल स्कूल नेशनल चैम्पियनशिप जो कि रांची में, झारखंड में हुई, उसमें एकेडमी के दोनों बच्चों ने, शिवेन और रिबोन ने एक गोल्ड और एक सिल्वर मेडल प्राप्त किया और एकेडमी की शोभा को बढ़ाया। और जिसमें हमारे दो बच्चे बठिंडा में स्टेट हुई थी खेडा वतन पंजाब दियाँ, उसमें एक हमारी लड़की दानिका सोहता जिसने गोल्ड मेडल प्राप्त किया और एक अर्शिया ने जो कि डिस्ट्रिक्ट में उन्हें सिल्वर मेडल प्राप्त किया। तो बहुत खुशी की बात है। हम ऐसे ही चाहते हैं कि एकेडमी में ऐसी ही खुशियाँ आती रहें और स्पोर्ट्समैन बढ़ चढ़ कर स्पोर्ट्स को उठाए और मेहनत करे। मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती।
मेरा नाम रुबेन रिचर्ड है।
मेरा नाम शिमोन है।
हम दोनों नेशनल खेलने गए थे रांची में, जो झारखंड, और मैंने वहाँ पर सिल्वर मेडल लिया है।
और मेरा गोल्ड है वहाँ पे।
और हमारे हम thanks करते हैं अपने पेरेंट्स का और अपने कोच सर का कि उन्होंने हमारे को यहाँ तक पहुँचाया है और हमें ये मेडल दिलाए हैं।